कुकू टीवी मा, इतने सारे पक्वान आज रात कुछ महमान आने वाले हैं तुम्हारे अंकल और आंटी घर आ रहे हैं वा, आपने केक बनाया है अब देखना साशा, मा केक को चैरी से सजाने वाली है नहीं बच्चो, आज केक पर कोई चैरी नहीं लगेगी तुम्हारे अंकल चैरी नहीं घाते पर ये तो ठीक नहीं है, ये तो हुमारा केक है ये ठीक नहीं है बच्चो, जब घर पर महमान बुलाते हैं तो हमें उनके हिसाब से तैयारी करनी चाहिए, समझ गए? ठीक है, जाओ वहाँ बैठो, मैं कहानी सुनाती हूँ ये, कहानी सुनेंगे बहुत वहदे, एक फोक्स और स्टॉर्ट पडोसी की तरह जंगल में रहते थे वो एक दूसरे को ज्यादा परेशान भी नहीं करते थे लेकिन फोक्स बहुत चालाक थी, वो दूसरों के साथ चालाकियां करती थी एक दिन, उसने स्टॉर्ट को परेशान करने का सोचा हेलो, मिस्स स्टॉर्ट, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, मिस्स फोक्स, आप कैसे हैं? बढ़िया, बहुत बढ़िया, असल मैं आपको अपने घर पर इन्वाइट करने के लिए आई हूँ बहुत बढ़िया, मुझे आज तक किसी ने इन्वाइट नहीं किया, पर ओकेजन क्या है? मेरे जन्म दिन पर, मेरे सभी जानने वाले वहाँ होंगे, क्या आप आएंगी? मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं पका आऊंगी जरूर आना, मैंने चिकन सूप बनाया है फॉक्स इस पार्टी के लिए बड़ी तयारी कर रही होगी अब मुझे तयार हो जाना चाहिए ओ, हेलो मिस फॉक्स, हैपी बर्थडे ओ, आने के लिए शुक्रिया मिस टोर्क अंदर आजाए, डिनर तयार है सच में, खुश्मू तो बहुत अच्छी है चलो चलते हैं शुक्रिया मिस फॉक्स, इस सब के लिए ओ, अब रुकिये मत मिस टोर्क ये रहा सूप, हम दोनों के लिए गर्मा गर्म तयार मैं इंतजार नहीं कर सकती चलिए पीते हैं इस चलाद फॉक्स ने मुझे बेवकूफ बनाया है मैं कितनी बेवकूफ हूँ ना कुछ दिनों बाद, स्टोर्क का जनम दिन था ओ, हेलो मिस स्टोर्क हाई, मैं आपको अपनी बर्थरे पार्टी के लिए यहाँ इन्वाइट करने आई हूँ मेरे कुछ रिष्टेदार और आप अगर आप आएंगी तो बहुत अच्छा लगेगा यह स्टोर्क कितनी बेवकूफ है मैंने इसे इतना बड़ा बेवकूफ बनाया तब यह यहाँ आई है ओके इस बेवकूफ से थोड़ा और मजा लिया जाए ओ जरूर बहुत ही खुशी से मैं आऊंगी आप कितनी अच्छी है कि आपने मुझे इन्वाइट किया कब है वैसे अभी एक घंटे में उम्मीद करती हूँ कि आप बिजी नहीं होंगी नहीं नहीं कुछ खास नहीं तब तो ठीक है जल्दी आईएगा मेरी बेहन चिकन सूप बना रही है और वो बहुत अच्छा खाना बनाती है आज तो बहुत ही बढ़िया दावत होगी और मैं शेर की तरह भूकी भी हूँ वाह आपको यहाँ देखकर बहुत खुशी हुई आईए आईए सूप बिलकुल तयार है कितनी अच्छी खुश्बू है इस सूप की खुश्बू तो मेरे घर तक आ रही थी सच में ये रहा आपका सूप मिस फॉक्स जरूर आपको अच्छा लगेगा ओ, क्या हुआ, मिस फॉक्स चालाक स्टोक अच्छा होगा अगर मैं बड़ी बेवकूफ बनने से पहले ही निकल जाऊँ ओ, मिस स्टोक मुझे याद आया कि मैं स्टोफ पर कुछ रखकर भूल गई हूँ मैं अभी घर जाकर बंद करके आती हूँ एक्स्क्यूज मी, एक्स्क्यूज मी बट मिस फॉक्स, क्या आप सूप नहीं पियेंगी? तो अगर हम अपने महमानों के बारे में नहीं सोचेंगे तो वो हमारे बारे में क्यों सोचेंगे जब हम उनके घर जाएंगे? वाँ, अच्छी कहानी और बढ़िया डिनर तो अच्छा चलो, अब आकर मेरी मदद करो जैसे ही तुम्हारे अंकल आजाएंगे हम मजे से डिनर करेंगे हाई, मैं हूँ शाइनी अगर आप मुझे ऐसे ही देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर शेर करें और हाँ, इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले कूकू टीवी